हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोग का। तो दोस्तों हमने वर्ल्ड के कुछ फैक्ट्स हमने देखे थे, उसके बाद हमने इंडिया के बारे में देखा था। तो अब दोस्तों हम एशिया के बारे में देखेंगे और एशिया का पार्ट ही है इंडिया आपका, तो इंडिया के बारे में हमने पहले ही देख रखा है। तो आज एशिया के बारे में देखेंगे और डिटेल से पूरी एनालिसिस करेंगे एशिया की, उसके साथ साथ इंडिया को भी थोड़ा सा हम देखेंगे, ठीक है। देखो कुछ एक ऐसे प्रश्न हैं जो UPSC के मेंस प्रीलिम्स में पूछे गए हैं map से लेके, वो भी हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। क्या क्या ऐसे क्वेश्चन थे जो एक्चुअली में छोड़ने वाले क्वेश्चन थे, या फिर आपने बहुत डिटेल में map में उस चीज़ को एनालिसिस किया है तो उसका भी आप आंसर दे पाएंगे। तो एक फैक्ट जो वो भी है, क्योंकि देखो पहले इतने ईजी क्वेश्चन आते थे कि आप आराम से कर सकते थे, लेकिन अभी थोड़ा सा पैटर्न धीरे धीरे चेंज होता जा रहा है। वो पैटर्न क्या चेंज होता जा रहा है उसको भी हम डिस्कस करेंगे अभी, ठीक है। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो ये हमारा तीसरा लेक्चर है दोस्तों, और इसमें हम एशिया के बारे में आज देखने वाले हैं। तो एशिया की बात करें तो देखो एशिया कहाँ पे है, तो देखो हमने बताया था कि टोटल सात कॉन्टिनेंट है आपके, ठीक है। कौन कौन से थे ये भी हमने डिस्कस किया था, North America, South America, Europe, Africa, Asia, Australia और अंटार्कटिका। एक चीज़ याद रखिए, ऑस्ट्रेलिया अपने आप में एक देश है, लेकिन जैसे हम ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की बात करते हैं ना, तो ये न्यू गिनी वगैरह आपका ये सारे आ जाते हैं, ठीक है। तो ये याद रखिए, ओशियाना करेंगे तो ये सारे आ जाते हैं यहाँ तक। न्यूजीलैंड वगैरह को अगर कंसिडर करते हैं तो ओशियाना बोलते हैं उसको, ठीक है। तो बहुत अच्छा एक बेसिक पॉइंट ये भी आप इसमें याद ही रखिएगा ना कि देखिए ओशियाना अगर कहेंगे तो आपका न्यूजीलैंड, ये सारे फिजी वगैरह सब आ जाते हैं। अगर ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप कहते हैं तो ये न्यू गिनी वगैरह सारे आ जाते हैं। और ऑस्ट्रेलिया अपने आप में एक देश है। जैसे हम नॉर्थ अमेरिका की बात करते हैं तो नॉर्थ अमेरिका एक महाद्वीप है, लेकिन अगर अमेरिका की बात करें तो एक देश है। यहाँ पे ये दोनों रीजन मिला के अमेरिका देश कहलाता है। तो ये चीज़ याद रखिएगा। जब न्यूजीलैंड वगैरह, फिजी वगैरह ये सबको इंक्लूड कर देते हैं तो उसको बोलते हैं ओशियाना। हम पढ़ेंगे इसको, ठीक है ना, ओशियाना। और जब ऑस्ट्रेलिया की बात करते हैं तो ये न्यू गिनी वगैरह कई छोटे छोटे दो देश है तीन चार, उनको जब काउंट कर लेते हैं तो उसको बोलते हैं ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। और ऑस्ट्रेलिया किसको कहते हैं? ऑस्ट्रेलिया एक देश है ये। तो ये बेसिक से फंडामेंटल याद रखिए, कई बार हम इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं, तो ये बेसिक से पॉइंट भी याद रखिएगा। तो आज हम एशिया के बारे में दोस्तों पढ़ने वाले हैं। तो एशिया में सबसे ऊपर देश बात करोगे तो ये पूरा आपका रसिया जाता है, ठीक है। रसिया का आधा भाग यूरोप में आता है और आधा रसिया एशिया में आता है। आधा से ज़्यादा एशिया में आता है रसिया आपका। कुछ भाग इसका मॉस्को वगैरह ये पूरा यूरोप का पार्ट में आता है, क्योंकि ये थोड़ा ज़्यादा ही डेवलप है ये, ठीक है। जैसे यूरोप के देश डेवलप है, तो रसिया एक ऐसा देश है दोस्तों जिसमें आधा डेवलप आधा डेवलप्ड है और आधा डेवलपिंग है, ठीक है। तो ये आप इसी कैपिटल की बात करें रसिया का तो मॉस्को है, उसके नीचे देखो तो मंगोलिया जिसकी कैपिटल उलन बटार है, China Beijing, North North America यहाँ पे आता है जिसको प्योंगयांग बोलते हैं, उसका साउथ कोरिया आता है, सियोल उसकी कैपिटल, जापान टोक्यो, ठीक है। तो यहाँ तक तो हमने चीज़ें देख ली जो इधर साइड की हैं। इसके बाद इंडिया के आसपास की चीज़ें हम पहले ही देख चुके हैं, फिर अभी देखेंगे। ये आपका सेंट्रल अमेरिका कहलाता है, ठीक है। ये मिडिल ईस्ट कहलाता है और इसको साउथ ईस्ट कहलाता है। तो ये रीजन भी मैं बताते चल रहा हूँ कि इसको क्या क्या बोलते हैं, और इसको ईस्ट एशिया बोलते हैं नॉर्मली, ठीक है, इस रीजन को। तो एक एक करके सारे कैपिटल्स हम देखते चलेंगे। अगर आपको मैं सेंट्रल एशिया दिखाना चाहूँ तो थोड़ा सा जूम करके मैं दोस्तों आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। देखिए अगर इसको आप देखोगे तो कजाकिस्तान एक देश आता है। कजाकिस्तान की कैपिटल देखो अस्ताना थी 2019 तक, ठीक है। 2019 के मिड में इसको चेंज करके क्या कर दिया गया, नूर सुल्तान। तो आप ये याद रखिए कि इसकी कैपिटल क्या है, नूर सुल्तान इसकी कैपिटल है। तो ये भी बेसिक से पॉइंट याद रखिएगा, कजाकिस्तान की कैपिटल अस्ताना के बजाय क्या है, नूर सुल्तान। तो यहाँ से देखो आपसे क्वेश्चन बनने के चांसेस ज़्यादा हो जाएंगे। और UPSC बहुत सिंपल से काम करता है। UPSC क्या करेगा, आस्थाना लिख लेगा और कजाकिस्तान सामने लिख देगा, फिर उसका नूर सुल्तान लिख देगा, लिख देगा उज्बेकिस्तान। आप मैच ऑफ द फॉलोइंग पूछेगा इसमें से कौन सा सही है, इसमें कौन सा गलत है, तो आपको ये बेसिक पॉइंट याद रखना है। देखो कोई चीज़ अगर हाईलाइट है, कोई सिटी हाईलाइट है तो आपको देखना है किस कंट्री के आसपास है, ये चीज़ें आपको जस्ट याद रखनी है, ठीक है। इसके साथ साथ आपको देखो सेंट्रल एशिया की ये पाँच छः कंट्री अब लेते हैं हम। कजाकिस्तान जिसकी कैपिटल आपका अस्ताना है, उज्बेकिस्तान, ठीक है, ताशकंद इसकी कैपिटल है, Kyrgyzstan, Bishkek, Turkmenistan, Dushanbe, Turkmenistan, Ashgabat, ठीक है। इधर अफगानिस्तान देखोगे तो काबुल आ जाएगा, Pakistan Islamabad, India New Delhi, Nepal Kathmandu, Bhutan Thimphu, ठीक है। इससे इधर बैठोगे ईरान तेहरान आ जाता है। आप यहाँ पे देखो कैस्पियन सागर है, ये देख रहे हो आप, आगे हम पढ़ेंगे इसको डिटेल में, बस मैं आपको जस्ट दिखाना चाह रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखो कैस्पियन सागर है, मैंने आपको अगर तरीका याद हो तो मैंने बताया था राइट टीके करके कि एक सीक्वेंस हम याद रखेंगे। आर से देखो ये रसिया वाला इलाका आ जाता है, अ से आ जाता है यहाँ पे अजरबैजान, ठीक है। उसके बाद आई से आ जाता है ईरान, टी से आता है तुर्कमेनिस्तान, के से क्या आ जाता है कजाकिस्तान। देखो आप ये देखो तो छः, ये आपकी टोटल पांच कंट्रियाँ लगती है, हमने पढ़ा है आगे, अभी आगे हम पढ़ेंगे भी, ठीक है। तो यहाँ हमने चीज़ें देख ली। अब इसका फिजिकल map है, फिजिकल map में देखो जहाँ ग्रीन का मतलब ये है कि प्लेन है, जैसे जैसे ये ब्राउनिश होता जाएगा, जैसे जैसे ब्राउनिश इसका कलर बढ़ता जाएगा, इसका मतलब ये हो जाता है कि क्या है यहाँ पे, यहाँ पे पर्वत, पर्वत से मतलब पठार हो रहा है, पठार से धीरे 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 पर्वत के रूप में बढ़ता जा रहा है। तो दोस्तों एक चीज़ आप और ध्यान दीजिएगा, देखेंगे आप तो Indian Ocean plus Pacific Ocean, इसको प्रशांत महासागर कहते हैं, इन्हीं दोनों देशों के आसपास पूरा हमारा एशिया घुमा फिरा है, ठीक है। पूरा एशिया आपको इसी के आसपास आपको पूरा मिलेगा। ऊपर से आप रशिया से चालू करेंगे, इधर आएंगे तो इंडिया तक खत्म होता है, ठीक है। और इधर फिर आप साउथ ईस्ट एशिया चले जाते हैं, साउथ वेस्ट एशिया चले जाते हैं, राइट। तो ये सारे के करके कंट्री हम देखेंगे तो यार हमें समझा रहा था कि जितो देखो जहाँ पे आपको ग्रीनरीज मिलेंगी, ग्रीनरीज का मतलब वो प्लेन एरियाज है, जैसे जैसे हाइट बढ़ती जाएगी ब्राउनिश मतलब भूरे कलर बढ़ता जाएगा। और जहाँ पे देखो भूरे के साथ साथ वाइट, हल्का वाइट कलर में होता जाता है, इसका मतलब ये है कि यहाँ पे बर्फ़ पड़ते हैं, मतलब ब्राउन के साथ वाइट कलर हल्का हल्का दिखे, इसका मतलब है देखो ये हिमालयन रेंज आ जाता है यहाँ पे, तो यहाँ पे बर्फ़ काफ़ी ज़्यादा पड़ते हैं। तो यहाँ पे ब्राउन तो है लेकिन उसके ऊपर वाइट कलर की हल्की सी एक लेयर सी आपको पता लगेगा, ठीक है। और समुद्रों के साथ भी एक कहानी है, समुद्रों के साथ कहानी क्या है कि अगर समुद्र जितना वाइट दिखेगा आपको, उसका मतलब ऊंचाई वहाँ पे कम है। जहाँ पे ये डार्क होता चला जाएगा, आपके घर में अगर आपने map लगाया होगा तो आप ध्यान से देखिएगा कि किनारे आपको इसके वाइट वाइट मिलेगा, ज़मीन के किनारे आप देखो कि इंडिया के किनारे देखो तो वाइट वाइट दिखेगा, लेकिन जैसे जैसे बीच में चलते जाओगे आप, ये गहराई के साथ साथ इसका कलर क्या होता है, ज़्यादा गहरा होता जाता है। तो जहाँ ज़्यादा गहरा कलर है, इसका मतलब बस सिंपल सा ये है कि वहाँ पे गहराई बहुत ज़्यादा है। तो बेसिक बेसिक से फंडामेंटल भी आपको मैं समझाते चल रहा हूँ। ऐसा आपको पेड ग्रुप करके करेंगे ना बहुत जगह तो आपको ये सब चीज़ें बताते नहीं है, लेकिन आपको ये बेसिक नॉलेज होना चाहिए। कई बार इंटरव्यू में डायरेक्टली ऐसे क्वेश्चन पूछ दिए जाते हैं कि सिम्बल्स क्या होता है, मतलब क्या होता है। तो ये कॉमन सेंस की बातें होती है, अगर आपने इतनी चीज़ें नहीं समझ रखी है तो डायरेक्टली आपको दिक्कत हो जाती है, ठीक है। तो ये तो हमारा NCERT पेड ग्रुप का है, ठीक है, बट हम बहुत सारे बच्चों को ये आपको पब्लिकली भी दे दे रहे हैं इसमें, ठीक है, बट ये हमारा NCERT पेड ग्रुप का ही वीडियो है बस, ठीक है। अगर बात करते हैं इंडिया की, तो देखो इंडिया को देखो इधर पाकिस्तान आता है पड़ोसी देश में, इधर अफगानिस्तान आता है, इधर चाइना आता है, इधर नेपाल आता है, इधर भूटान, इधर म्यांमार, यहाँ पे आपका बांग्लादेश आता है, ठीक है। देखो लगभग लगभग हम सारी चीज़ें पढ़ेंगे जो हमारे इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। एक चीज़ आप और याद रखिएगा, UPSC ने 2018 में क्वेश्चन पूछा था जो देशांतर से लेके कि दिल्ली से आपके आपके कौन सा देशांतर पे सबसे नज़दीक आएगा, तो इसमें पुणे दिया था इन्होंने, नागपुर दिया था, बेंगलुरु दिया था, ठीक है, एक सिटी और कोई थी, ठीक है, एक सिटी और कोई दिया था इन्होंने, भोपाल शायद दिया था जहाँ तक मेरे को याद है। तो इसमें चार सिटीज़ कैसे नाम दे दिए। तो देखो ये ऐसे क्वेश्चन है जो आपको मैपिंग में नहीं मिलेगा कहीं भी। ये क्वेश्चन दोस्तों आपको मैपिंग में नहीं मिलेगा। ये क्वेश्चन आपको कैसे करना है मैं आपको बता देता हूँ। आपने कुछ नहीं करना, आप गूगल map में भी आपको ऐसे मिल जाएगा अक्षांश देशांतर के हिसाब से, ठीक है, या बहुत सारी वेबसाइट्स आज के टाइम पे आती हैं जो दिखाते हैं कि मतलब लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड के हिसाब से लोकेशंस दिखाते हैं। तो आपको मेजरली इंडिया के जो कैपिटल्स है ना, मतलब इंडिया में जो राज्य के कैपिटल्स हैं उनको देखना है कि एक सीधे पे कौन कौन से पास में आते हैं, ये आपको मेनली देख के रखना है, ठीक है। तो ये कई बार एग्जाम में डायरेक्टली पूछ लिया जाता है, या फिर वैसे भी होता है कि जो स्टेट बहुत चर्चा में हो, जो स्टेट बहुत चर्चा में होते हैं तो एटलीस्ट उसकी कैपिटल देखना है कि उसकी कैपिटल किस अक्षांश पे है। आप नॉर्मली गूगल करोगे उस कैपिटल पे जाओगे तो आपको पता चलेगा किस लैटिट्यूड पे है। अगर आपको इतना भी दिक्कत हो रही है तो आप कुछ मत करिए, जो जो कैपिटल्स है ना उस कैपिटल पे पिन पॉइंट करते जाइए। आपको अट्ठाईस कैपिटल पे पिन करना पड़ेगा तो आपको उसकी लैटिट्यूड प्लस लॉन्गिट्यूड मतलब अक्षांश और देशांतर दोनों पता चल जाएगा, ठीक है। तो ये आपको खुद से करना पड़ेगा दोस्तों, क्योंकि अगर आप खुद से करेंगे तो आपको ये चीज़ें लॉन्ग टर्म तक याद रहेगी, ठीक है। मैंने बहुत map ट्राई किया है दोस्तों कि इस पर मेरे को ऐसे map मिल जाए कि एक एक लाइन पे कौन कौन से राज्य आते हैं, ये नहीं आते हैं, मिल नहीं रहा मेरे को। बट मैं ट्राई करूँगा, अगर गूगल से मेरे को मिल जाता है, गूगल से अगर पूरा एक map बन के मिल जाता है, या फिर मैं ड्रॉ करके कोशिश करूँगा कि तो जब हमारे मतलब मैपिंग खत्म होगा तो मैं कोशिश करूँगा शायद अगर हमें मिल जाता है तो इसको हम लास्ट में डिस्कस कर लेंगे, ठीक है, कि अगर ऐसे अक्षांश खींचा गया तो इस अक्षांश में कौन कौन से हमारे मेजर सिटीज़ आते हैं या हमारी कौन कौन से राज्य की कैपिटल्स आती हैं, ठीक है। तो ये हम आगे चल के डिस्कस कर लेंगे। हम बात करें देखो ग्वादर पोर्ट की, तो ग्वादर पोर्ट याद रखिएगा इंडिया ने बनाया, सॉरी चाबहार पोर्ट की बात कर रहे थे। चा, चाबहार पोर्ट ईरान में है, ये चीज़ याद रखना है। और इसको बनाया किसने है, इंडिया ने। तो याद रखिए इंडिया ने इसको बनाया है, ठीक है। तो ये मुंबई से यहाँ डायरेक्टली कनेक्ट करता है। इसके बगल में ग्वादर पत्तन है जो पाकिस्तान का, पाकिस्तान में है, इसको चाइना ने बनाया, जिसको हम सीपेक के नाम से जानते हैं, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के नाम से जानते हैं, तो ये भी याद रखिएगा। चाबहार हमने पोर्ट क्यों बनाया, चाबहार हमने पोर्ट बनाया क्योंकि हम अफगानिस्तान में डायरेक्टली कनेक्ट हो चुके हैं, उसके साथ साथ सेंट्रल एशिया के अंदर भी जा सकें। तो ये बेसिक से पॉइंट्स आप याद रखिएगा, ठीक है। अब मिडिल ईस्ट की बात करें दोस्तों, तो मिडिल ईस्ट में कौन कौन से राज्य हैं एक एक करके देख लेते हैं। देखो कैस्पियन सागर हमने जस्ट देख लिया था दोस्तों। यहाँ पे देखो अरल सी है, तो अरल सी किन दो देशों से अपना बॉर्डर शेयर करता है, तो ये भी याद रखिएगा, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, ठीक है। ये बेसिक पॉइंट याद रखिए। ब्लैक सी भी हम देखेंगे, सी ऑफ अजोव भी आगे चल के हम दोस्तों देखेंगे, ठीक है ना। तो सबसे पहले अगर बात करें तो आप देखोगे यहाँ पे मेडिटेरेनियन सी है। मेडिटेरेनियन सी से एशिया के कौन कौन से राज्य लगते हैं ये भी याद रखना है। राज्य का मतलब देश ही होता है। तो यहाँ पे देखो ऊपर टर्की है, फिर सीरिया आता है, फिर लेबनान आता है, फिर इजराइल आता है, ठीक है। और यहाँ पे पैलेस्टीन है, छोटा सा देश। तो टू स्टेट, अच्छा एक चीज़ याद रखिए, इजराइल और पैलेस्टीन को टू स्टेट नेशन भी कहते हैं। तो ये भी कई बार एग्जाम UPSC पूछ चुका है वैसे तो। ये टू स्टेट नेशन की थ्योरी किसके लिए है, यूज होती है, तो याद रखिएगा इजराइल और पैलेस्टाइन के लिए यूज होता है, तो ये भी याद रखेंगे आप। अब देशों की बात करें, देखो मैंने सेंट्रल एशिया की कंट्री तो उसे बता रखी थी, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, उज्बेकिस्तान, तजाकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान, राइट। उसके बाद इधर देखो तो अफगानिस्तान आ जाता है, यहाँ पाकिस्तान और इधर इंडिया जाता है। अब मिडिल ईस्ट में बात करें तो इधर ईरान आता है, ईरान के बाद ऊपर देखोगे तो इधर अजरबैजान आ जाता है, फिर इधर अर्मेनिया जाता है, फिर जॉर्जिया जाता है। ये नॉर्मली यूरोप की कंट्री है, ठीक है। अब इधर देखो तो Turkey, Syria, Lebanon, Iraq, Jordan, ठीक है, इजराइल, उसके नीचे बैठेंगे यहाँ पे देखो कुवैत आ जाता है, फिर ये छोटा सा देश है बहरीन, फिर यहाँ पे कतर है, ये सऊदी अरब है, यमन है, ओमान है, यूएई है, ठीक है, जिसको यूनाइटेड अरब इमिरेट्स कहते हैं। अब यहीं पे देखो सिनाई पेनिनसुला, सिनाई पेनिनसुला पे ही आपका है स्वेज कैनाल और गल्फ ऑफ स्वेज, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, ये कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो याद रखिएगा रेड सी को मेडिटेरेनियन सी से जोड़ता है आपका स्वेज कैनाल या गल्फ गल्फ ऑफ स्वेज आपको ऑप्शन में मिल सकता है। देखो ये आपको सीक्वेंस भी अगर याद रखोगे ना तब भी आपका काम बन जाएगा। मेडिटेरेनियन सी याद रखा, स्वेज कैनाल रखा, स्वेज गल्फ ऑफ स्वेज रखा, ठीक है, रेड सी रखा, गल्फ ऑफ एडन रखा, फिर अरबियन सी आ गया। तो इसमें से दो नाम पूछ देगा और बोलेगा बीच का बताओ, जैसे मेडिटेरेनियन सी और रेड सी लिख दिया तो इसमें पूछ लेगा कि स्वेज कैनाल है कि गल्फ ऑफ स्वेज है, दोनों में से कोई एक ही ऑप्शन रहेगा। या फिर ऐसे पूछ देगा कि गल्फ ऑफ अडेन और आपका स्वेज कैनाल के बीच में कौन सा सागर आता है, तो याद रखिएगा रेड रेड सी आता है। तो ये जस्ट आपको सीक्वेंस दोस्तों जस्ट पता होना चाहिए, ठीक है। और यहाँ पे गल्फ ऑफ अकाबा आता है, तो ये भी याद रखिए जॉर्डन से भी बॉर्डर लगता है, इजराइल से भी बॉर्डर लगता है, तो ये भी कई बार एग्जाम में डायरेक्टली पूछ लिया जाता है, तो ये भी याद रखिएगा यहाँ पे गल्फ ऑफ अकाबा है, ठीक है। थोड़ा सा मैं जूम आउट करके और दिखाता हूँ, देखिए यहाँ पे अब आपको और ज़्यादा क्लियर दिख रहा होगा यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे ये स्वेज कैनाल जो पहले बंद था, बाद में उन्नीस अट्ठारह सौ साठ के आसपास इसको खोला गया था दोस्तों, अट्ठारह सौ साठ या उनसठ के आसपास खोला गया था इसको, स्वेज कैनाल को, जिससे कि लगभग सात हज़ार से ज़्यादा दूरी कम हो गई थी हमारी। इंडिया को पहले अफ्रीका से पूरा घूम के जाना पड़ता था, जब स्वेज कैनाल बन गया तो ये दूरी हमें कम हो गई इतनी, ठीक है। और इस इस कैनाल का एक तरह से कह लो भारत में उपनिवेश बनने का सबसे एक मतलब भारत के पतन का भी एक बहुत बहुत बड़ा कारण था। क्यों? जब अट्ठारह सौ साठ में ये रास्ता खुला तो अंग्रेज पूरा घूम के आते थे अफ्रीका, जैसे मैं दिखाता हूँ, ठीक है। ये तो हमने देख लिया, एक बार देख लेते फिर बता, कहानी बताता हूँ मैं। स्वेज कैनाल हो गया, गल्फ ऑफ अकाबा यहाँ पे है, ठीक है, ये स्वेज कैनाल है और इसको आपका स्वेज की खाड़ी कहते हैं, ठीक है। इतने बेसिक से पॉइंट हो गए। मेडिटेरेनियन सी से कौन कौन से देश लगते हैं हम वो बाद में देख लेंगे अभी, ठीक है। अब देखो अगर इसमें बात करें तो जब ये पूरा अफ्रीका था तो अफ्रीका से हम पूरा घूम के जाते थे यूरोप, लेकिन जब ये बन गया तो इंडिया से हम डायरेक्टली यहाँ से एंट्री लेने लगे। इसकी वजह से क्या हुआ कि जब भारत का शोषण हो रहा था, जब भारत का उपनिवेश बना रखा था इन्होंने अठारह सौ साठ के आसपास से उन्नीस सौ सैंतालीस तक, तो इन्होंने बहुत तेज़ी से दोहन करना चालू कर दिया, क्योंकि उनको रास्ता क्या मिल गया, शॉर्टकट मिल गया। तो बहुत तेज़ी तेज़ी से ये लोग क्या करने लगे, यहाँ से भारत के लूट लूट कर इनका मतलब खेती करवा के अपने कच्चे रॉ मटेरियल बहुत तेज़ी से ले जाने लगे थे। है तो ये हिस्ट्री का पार्ट, मैं मैं मैपिंग में आपको एज ए कहानी की तरह समझा दे रहा हूँ इसमें, ठीक है। ये चीज़ें देख ली हमने, रसिया देख लिया, ये सारे सेंट्रल एशिया कंट्री देख ली, इधर देखो चाइना हो गया, इंडिया, पाकिस्तान, ठीक है। तो ये बस आपको जस्ट map देखते रहना, जितनी बार आप देख सकते हो उतनी बार देख सकते हैं, चाहे इसको आप रिवाइज करते रहें बार बार तो रिवाइज करते रहिए, ठीक है। तो याद रखिएगा एशिया की बात करें तो तीन ओशिन से नॉर्मली, मतलब दो ओशिन से नॉर्मली घिरता है, ऊपर अगर बात करें तो आर्कटिक से भी घिर जाता है, ठीक है। तो इधर पैसिफिक ओशन जिसको हम प्रशांत महासागर बोलते हैं, इधर इंडियन indian ocean जिसको हिंद महासागर बोलते हैं, ऊपर आर्कटिक ओशन आ जाता है। इतने बेसिक से पॉइंट्स जस्ट याद रखिएगा। इंडिया के बारे में बात करें, देखो मैंने एक चीज़ बताई आपको कि आपको इसके आस पड़ोस में कौन कौन से देश है ये तो हमें पता ही है। उसका समुद्री सीमाएं हमारी लगती है यहाँ पे श्रीलंका से, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखिएगा पाक की खाड़ी या मन्नार की खाड़ी दोनों किसके बीच है, तो याद रखिएगा पाक की खाड़ी और मन्नार की खाड़ी इंडिया और श्रीलंका के बीच में है, ठीक है। यहाँ पे लक्षद्वीप है हमारा, यहाँ पे हमारा अंडमान निकोबार है, तो ये भी याद रखिएगा। देखो एक चीज़ है अक्षांश देशांतर, अब इसमें हम नहीं पढ़ेंगे क्योंकि मैं जियोग्राफी में दोस्तों एनसीईआरटी के पेड वीडियो में आपको बता चुका हूँ सारी, जो हमने एनसीईआरटी के पेड वीडियो में जियोग्राफी पढ़ा है वो सारा हमने आपको वहाँ में कंप्लीटली बता रखा है। तो ऐसा नहीं है कि हम इसको बार बार आपको रिवाइज करके बताऊंगा कि नहीं इस thirty seven point six, eight point four, ninety seven point two five, ये बार बार हम इसमें रिवीजन नहीं करेंगे क्योंकि वो चीज़ हम पहले बहुत अच्छे से पढ़ चुके हैं उसको ना, ठीक है। तो हम यहाँ पे मैपिंग देख रहे हैं। देखो map का मतलब क्या होता है बेसिक से फंडामेंटल सबसे पहले तो आप समझ लीजिए। map का मतलब होता है अगर मैं बोलूँ राजस्थान तो आपको राजस्थान याद आना चाहिए, आपके सपने में दिखना चाहिए, आपकी आंखों में दिखना चाहिए कि अच्छा मैं देख पा रहा हूँ, मैं राजस्थान पहुँच गया हूँ। अगर भले ही आप बैठो बिहार में, मैं जैसे ही नाम लूँ गुजरात, तो आपको गुजरात का नक्शा याद आना चाहिए कि अच्छा गुजरात ये रहा, गांधीनगर इसकी कैपिटल है, इसके पड़ोसी देश तीन है, मतलब पड़ोसी देश का मतलब राज्य है, और इसकी पाकिस्तान से बॉर्डर लगती है, अरब सागर में ये है, ठीक है। ये सारी चीज़ें अगर आपको याद आ रहा है तब तो आप समझो सही ट्रैक पे। अगर आपको याद नहीं आ रहा तो आपका पढ़ा हुआ अभी नहीं है, आपको फिर से रिविजन की जरूरत है, समझ रहे हैं आप। तो ये बेसिक फंडामेंटल जो आपको जस्ट समझ में आना चाहिए सारी चीज़ें। तो ये बेसिक से पॉइंट हो गए, तो जस्ट आपको याद रखना है, ठीक है। तो जो बात चल रही थी देखो कैपिटल्स की, तो कैपिटल्स हमें देखना पड़ेगा कितने अक्षांश पे है ये, ठीक है। तो मैपिंग में हो, मैपिंग से ही हो पाएगा। अगर आप आप खुद से गूगल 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 map से देख पा दो ठीक है, अदरवाइज मैं कोशिश करूँगा जब हमारा वीडियो समाप्त होगा ना तो लास्ट में हम इसको क्या करेंगे, एक ऐड करके एक सिनेरियो सा बना देंगे, क्योंकि दो हज़ार अठारह में ऐसा क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो इसलिए प्रोबेबिलिटी है कि ऐसे क्वेश्चन बन सकते हैं। नॉर्मली वैसे क्वेश्चन कैसे बनते हैं कि आप कोहिमा में हो, कोहिमा से आपको तिरुवनंतपुरम जाना है, कितने मिनिमम कितने राज्यों से होकर जाओगे, तो ये सब आपको खुद से प्रैक्टिस करते रहना कि मैं जम्मू कश्मीर हूँ, जम्मू कश्मीर से मेरे को उड़ीसा जाना है, फिर जम्मू कश्मीर में मेरे को महाराष्ट्र जाना है, तो मैं कितने राज्यों से मिनिमम होकर जाऊँगा। अगर आप ऐसे पढ़ाई करते हो तो याद रखिएगा मैपिंग के लिए आपको मेहनत कम करनी पड़ेगी और जब एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आप तुरंत उसका आंसर दे पाओगे, ठीक है। तो ये बेसिक फंडामेंटल्स याद रखिएगा, ठीक है। तो इसको वेस्टर्न घाट बोलते हैं, इसको ईस्टर्न घाट बोलते हैं, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। इसको इंडो गैंगेटिक प्लेन भी बोलते हैं क्योंकि गंगा नदी यहाँ से बहती है और ये पूरा प्लेन आ जाता है। यूपी वाला इलाका जो होता है पूरा प्लेन आ जाता है। इधर गुजरात आपको नॉर्मली प्लेन एरियाज मिलेगा। बा, बाकी ज़्यादातर देखोगे तो आप भारत का पठारी भाग भी आपको मिलेगा, जिसमें मैंने आपको बताया था कि जितना ज़्यादा ब्राउनिश होता जाएगा इसका मतलब ये है कि वहाँ पे ऊंचाई ज़्यादा बढ़ती जा रही है समुद्र तल से, ठीक है। तो ये चीज़ मैंने बताया था। अच्छा, गहराई कहाँ से नापते हैं आपको पता है? समुद्र की गहराई से नहीं नापते हैं, हमेशा ऊंचाई समुद्र के तल से नापते हैं। समुद्र का जो सरफेस है, सपोज करो ये ऐसे है, यहाँ पे पानी है पूरा, तो यहाँ पे समुद्र का पानी फैला, तो यहाँ से हम ऊंचाई नापते हैं हमेशा। हम कहीं कहीं RAILWAY स्टेशन में देखोगे लिखा होता है कि समुद्र तल से ऊंचाई इतनी है, ठीक है। या पहाड़ों पर जाओगे तो लिखा होगा समुद्र तल से इतनी ऊंचाई पर आप खड़े हैं। तो ये समुद्र का जो सरफेस होता है ना, जो एकदम पानी तैरता रहता है सी का लेवल से, तो वही से नापा जाता है। तो इसे याद रखिएगा, कई बार डायरेक्टली आपके इंटरव्यू में ऐसे क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है। तो श्रीलंका की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे गल्फ ऑफ मन्नार और पाक भी है, जिसमें मैंने आपको कुछ देर पहले ही बताया था, ठीक है। पाक की खाड़ी बोलते हैं और मन्नार की खाड़ी बोलते हैं। तो ये श्रीलंका और इसके बीच में है। श्रीलंका का देखो टाइमलाइन आपको इंपॉर्टेंट इसलिए रखना है क्योंकि यहाँ पे बम के धमाके भी हुए थे, ठीक है। तो याद रखिए कोलंबो, निग, आपका नि, निगम्बो और यहाँ पे आपका बैटी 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 कलाव भी कहते हैं इसको। तो ये याद रखिए ये प्लेस थोड़े से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो याद रखिए कि तीन प्लेसेस से आपसे क्वेश्चन बनने के चांसेस बढ़ जाते हैं मैच ऑफ द फॉलोइंग में, ठीक है। बैटी कलाव, उसके बाद निगोम्बो और आपका कोलंबो, तो ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। और श्री जयवर्धन कोट, श्री जयवर्धनपुरम कोट्टे भी बोलते हैं, कैपिटल इसकी कभी एक हम श्री जयवर्धनपुरम भी कहते थे। राष्ट्रपति की बात करें तो मैत्रीपाल सिरिसेना और प्रधानमंत्री रानिल विक्रमसिंघे हैं, ठीक है। मालदीव की बात करें अगर तो मालदीव देखो इंडिया से इधर है और इसकी कैपिटल क्या है, माले है, ठीक है। तो ये जस्ट मोहम्मद सोलिह इसके राष्ट्रपति है। तो बेसिक फंडामेंटल जस्ट आप याद रखिएगा, ठीक है ना। कई बार एग्जाम में डायरेक्टली हमसे पूछ लिया जाता है। सेंट्रल एशिया की कंट्री की बात करें तो कजाकिस्तान की कैपिटल है अस्ताना थी ये, अब क्या है, नूर सुल्तान, ठीक है। मैं बार बार इसीलिए बोलता हूँ कि आपको याद हो जाए, नूर सुल्तान, सुल्तान मूवी आई थी ना, ऐसे याद रख लो, सुल्तान कहाँ का, कजाकिस्तान का, ठीक है। कैस्पियन सागर से कौन कौन सी कंट्री लगती है देखोगे आप, यहाँ से मैंने राइट टिकट करके बताया था, आर से रसिया, ठीक है, ए से अजरबैजान जिसकी कैपिटल बाकू है, ईरान तहरीन, ठीक है, तुर्कमेनिस्तान अशगाबाद, उसके साथ साथ आपका लगता है कजाकिस्तान, ठीक है। तो याद रखिएगा उज्बेकिस्तान नहीं लगता बॉर्डर आपका कैस्पियन सागर से, तो राई टीके करके मैंने ट्रिक बताई थी आपको, राई टीके से आप याद रखेंगे, ठीक है। ये बेसिक फंडामेंटल मैं आपको बता चुका हूँ। तो सेंट्रल एशिया कंट्री कौन कौन से देख लेते हैं, Kazakhstan, Uzbekistan, Turkmenistan, Afghanistan, Turkmen आपका तजाकिस्तान और किर्गिस्तान, ठीक है। तो देखो हरात और काबुल ये दो फेमस प्लेसेज है अफगानिस्तान के, UPSC इस पर भी क्वेश्चन पूछ चुका है, ठीक है। अशगाबाद तुर्कमेनिस्तान, बाकू अजरबैजान, उज्बेकिस्तान, ठीक है, तो याद रखिएगा आपका ता, ताशकंद। उसके आगे बात करें अगर तजाकिस्तान की बात करें दुशांबे, कजाकिस्तान के किर्गिस्तान की बात करें तो बिश्केक, ठीक है। तो ये कई ऐसे प्लेसेज है जो टाइमलाइन में रहते हैं, तो याद रखिएगा। अलमाटी भी कहाँ पे, अलमाती आपका यहाँ पे है कजाकिस्तान में। तो ये कई बार एग्जाम में डायरेक्टली हमसे दोस्तों पूछ लिया जाता है, तो इसलिए आप याद रखिएगा तुर्कमेनिस्तान, अशगाबाद। तो ये प्लेसेस आपको जस्ट याद रखना है। जैसे ईरान चर्चा में इस बार, तो ईरान से क्वेश्चन पूछे जाने के चांसेस ज़्यादा हैं, तो आपको ये याद रखना तहरीन कहाँ पे है, मसाद कहाँ पे है, तब तब तबरीज कहाँ पे है, सईराज कहाँ पे है, तो ये जस्ट प्लेसेस आपको याद रखना है, ठीक है। ये यार्ड्स कहाँ पे है, ठीक है, इफ्साहान कहाँ पे, तो ये आपको जस्ट प्लेसेस याद होना चाहिए, क्योंकि ईरान बहुत चर्चा में, क्योंकि आपका यूएसए और ईरान के झगड़े चलते रहे और ईरान का हमने चाबहार पोर्ट भी बनाया है, तो इसलिए आपको ये सारी चीज़ें देखो डिटेल में देखनी पड़ती हैं। अगर आप ऐसा देखेंगे तो आपको लॉन्ग टर्म तक चीज़ें याद रहेंगी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमने देख ली दोस्तों। अब अरल सी की बात करें, देखो यहाँ पे अरल सी भी है, तो ये याद रखिएगा ये है अरल सी, किन दो देशों के बीच है, कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान, तो ये भी याद रखिएगा, कई बार एग्जाम में डायरेक्टली हमसे पूछ लिया जाता है, ठीक है। अब लेक बैकाल की बात करें तो लेक बैकाल कहाँ पे, तो याद रखिएगा बैकास, बलखास बोलते हैं नॉर्मली, ठीक है। लेक बलकास कहाँ पे, तो कजाकिस्तान का पार्ट है, तो ये भी याद रखिएगा, हमसे एग्जाम में पूछे जाने के चांसेस थोड़े से बढ़ जाते हैं। बाकी इसमें रिवर्स वगैरह इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, तो बस इतनी बेसिक से पॉइंट याद रखिएगा, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं।
तो ये अगर बात करें ईस्ट एशिया की बात करें तो देखो मंगोलिया का उलन बटार कैपिटल है, बीजिंग की, चाइना की बीजिंग है, नॉर्थ कोरिया की प्योंगयांग है, जापान की टोक्यो है, साउथ कोरिया की सियोल है, ठीक है, और ताइवान की ताइपी है। कई देश इसको रिकॉग्नाइज नहीं करते हैं कि ये अलग से देश है, बहुत सारे देश इसको रिकॉग्नाइज करते हैं। हांगकांग और मकाऊ ये भी चर्चा में रहे हैं, तो आप याद रखिएगा, ठीक है, चाइना का ही पार्ट माना जाता है, ठीक है, बट ये भी चर्चा में रह, इस बार बहुत चर्चा में रहा है, तो आपके एग्जाम पॉइंट से थोड़ा सा ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये भी है, तो ये भी याद रखिएगा, ठीक है। तो लगभग लगभग इसमें सारी चीज़ें देख ली दोस्तों। अब याद रखिए ये साउथ चाइना सी से आपका चाइना का बॉर्डर लगता है, ठीक है, इस इधर ईस्ट चाइना सी है, जो आपका मकाऊ वाला इलाका आता है इधर आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे आपको थोड़ा ज़्यादा अच्छे से दिख जाएगा सारी कंट्रीज, ठीक है। अब देखो चाइना अभी टाइमलाइन में रहता है, तो चाइना के थोड़े से शंघाई, बीजिंग, ठीक है, ये प्लेसेस आपको थोड़े से यहाँ पे देख के रखने हैं, कई बार एग्जाम में हमसे डायरेक्टली पूछ लिया जाता है। तो अगर देखो अब इंडोनेशिया की बात करें, इसके आसपास की कंट्रियों की बात करें, तो कई बार एग्जाम में हमसे ये पूछ लिया जाता है कि जावा सी कहाँ पे है, सेलेबस सी कहाँ पे है, सुलू सी कहाँ पे है, ठीक है। यहाँ पे सुंडा स्टेट आ जाता है, यहाँ पे स्टेट ऑफ मलक्का आ जाता है, तो इसके बारे में डायरेक्टली पूछ लिया जाता है। तो जस्ट आपको मैं इन्फॉर्मेशन के लिए जस्ट बताते चल रहा हूँ, ठीक है। तो साउथ चाइना सी से जो जो कंट्री लगती है वो भी हम जस्ट अभी कुछ देर बाद देखेंगे। सबसे पहले देखिए कि इंडोनेशिया के सुमात्रा द्वीप है, ये जावा है, ये बोर्नियो है, ठीक है, ये सेलेबस है, और तो ये ये आपका न्यू गिनी का एक देशी है, तो याद रखिए आधा भाग इसके पास है, आधा भाग उनके पास है, ठीक है ना। तो इतनी चीज़ें हो गई। तो याद रखिए सुंडा स्टेट आपका सुमात्रा और जावा के बीच में है, ये ये पॉइंट याद रखिएगा। और याद रखिएगा अंडमान निकोबार से आप देखोगे ना तो ये सुमात्रा द्वीप बहुत पास पड़ जाता है। देखो अंडमान निकोबार यहाँ पे है ना, तो ये सुमात्रा द्वीप ये देख रहे हो यहाँ पे बहुत पास में पड़ जाता है, जबकि म्यांमार दूर पड़ जाता है। तो कई बार एग्जाम में ऐसे हमसे डायरेक्टली पूछ लिया जाता है कि अंडमान निकोबार से कौन सा द्वीप सबसे पास में है, श्रीलंका दूर है, म्यांमार दूर है, सबसे पास में सुमात्रा पड़ जाता है। तो UPSC के साथ मुझे जहाँ तक याद है 2017 या 18 में क्वेश्चन ऐसे पूछा भी जा चुका है, ठीक है। तो ये भी बेसिक से पॉइंट याद रखिएगा। तो यहाँ पे हमने देखा स्टेट ऑफ मलक्का मलेशिया और इंडोनेशिया के सुमात्रा द्वीप के बीच में है। तो अगर आपसे UPSC में डायरेक्टली ऐसे क्वेश्चन बन सकता है कि सुमात्रा मतलब सॉरी स्टेट ऑफ मलक्का किन दो देशों के बीच में है, तो याद रखिए मलेशिया और इंडोनेशिया, या फिर सुमात्रा द्वीप है तो सुमात्रा नाम भी लिख के आपसे डायरेक्टली पूछा जा सकता है। सेलेबस ही पूछा जाता है किन दो देशों के बीच में, तो फिलीपींस और इंडोनेशिया के बीच में है। सुलू सी याद रखिएगा मलेशिया और फिलीपींस के बीच में है। तो ऐसे डायरेक्टली आपसे क्वेश्चन यहाँ पे बन सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें लगभग हमें देख ली। तो दो गोबी डिजर्ट कहाँ पे याद रखिए, मंगोलिया और चाइना के बॉर्डर पे है। अल्तुन शाह कहाँ पे, अल्तुन शाह एक पठार पठारी बाग है, कुनलुन शाह पठारी बाग है, तिब्बत का प्लेटू, ये सारे कहाँ पे है, चाइना में है। तो ये भी याद रखिएगा, कई बार एग्जाम में हमसे डायरेक्टली पूछ लिया जाता है, ठीक है ना। सी ऑफ जापान से किसका किसका बॉर्डर लगता है ये भी कई बार पूछ लिया जाता है, तो याद रखिएगा जापान से लगता है, नॉर्थ कोरिया से लगता है, साउथ कोरिया से लगता है और रसिया से लगता है। चाइना से सी ऑफ जापान का बॉर्डर नहीं लगता, तो ये पॉइंट याद रखिएगा।
येलो सी की बात करें तो येलो सी से बॉर्डर लगता है दोस्तों चाइना का, नॉर्थ कोरिया, साउथ कोरिया, तीन देशों का लगता है येलो सी से border, North Korea, South Korea, ठीक है, और जापान का। जबकि सी ऑफ जापान से लगता है आपका रसिया का, North Korea, South Korea, Japan का, चाइना का बॉर्डर नहीं लगता। तो ये पॉइंट याद रखिए, चाइना का बॉर्डर इससे नहीं लगता है, ठीक है। तो बेसिक से पॉइंट आप याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब वियतनाम की बात कर लेते हैं। वियतनाम में देखो किंग जो उंग और डोनाल्ड ट्रंप मिले थे, तो इसलिए आपको हनोई इसलिए और ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो याद रखिएगा। कई बार डायरेक्टली आपसे एग्जाम में ऐसे पूछे जाने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो गल्फ ऑफ टोंकिन कहाँ पे है, तो याद रखिएगा यहाँ पे है आपका वियतनाम के पास, तो याद रखिएगा। कई बार आपसे एग्जाम में ऐसे पूछ पूछा जा सकता है गल्फ ऑफ टोंकिन कहाँ है, तो हाइनान आपका हाइनान आइसलैंड है वहाँ पे और आपका वियतनाम के बीच में है, ठीक है। और उसके साथ साथ बात करें तो देखो हो चिन मिन सिटी, ये भी बड़ा चर्चा में रहा है, तो याद रखिए हो चिन मिन के बारे में आपसे दोस्तों पूछा जा सकता है कि किस देश की, मतलब किस देश की सिटी है, तो याद रखिए हो चिन मिन सिटी कहाँ पे है, वियतनाम में है। और इसके पड़ोसी देशों की बात करें तो यहाँ पे चाइना जाता है, लाओस आ जाता है, कंबोडिया जाता है। इतने बेसिक से फंडामेंटल याद रखिए, कैपिटल इसकी हनोई है। अरल सी की बात हमने की थी दोस्तों, कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान के बीच में आता है और ये बहुत तेज़ी से सूखता जा रहा है, इसलिए बहुत चर्चा में रहा भी है, कभी लगभग बहुत ज़्यादा सूख गया है और इस पर UPSC भी शायद इस पर क्वेश्चन पूछ भी चुका है, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। और गल्फ ऑफ थाईलैंड से भी आपका वियतनाम का बॉर्डर लगता है, ये पॉइंट्स भी आपको याद रखना है। अब दोस्तों साउथ ईस्ट एशिया की बात करें अगर, तो साउथ ईस्ट में देखोगे कौन कौन सी कंट्री आती है करके हम देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आपका आता है म्यांमार, म्यांमार से आगे बढ़ेंगे यहाँ पे दोस्तों आ जाता है थाईलैंड, थाईलैंड के आगे बढ़ेंगे लाओस, लाओस के आगे बढ़ेंगे वियतनाम, कंबोडिया, ठीक है, ये मलेशिया है, ये सिंगापुर है, ये ब्रुनई है, ये फिलीपींस है और ये आपका इंडोनेशिया है, ठीक है। तो देखोगे आप म्यांमार की कैपिटल किससे किससे लगती है, तो म्यांमार की कैपिटल आप पाओगे थाईलैंड से लगती है और लाओस से लगती है। लाओस की कैपिटल देखोगे तो म्यांमार से लगती है, थाईलैंड से लगती है, कंबोडिया से लगती है, वियतनाम से लगती है। फिर वियतनाम देखो इधर चाइना से लग जाता है, इधर लाओस से लग जाता है, इधर इधर कंबोडिया से लगता है। कंबोडिया भी सेम देखोगे ऐसे ही थाईलैंड से, लाओस से और वियतनाम से लगता है। इससे नीचे बढ़ोगे तो थाईलैंड के देखो, थाईलैंड आपका म्यांमार से भी लगता है, लाओस से भी लगता है, कंबोडिया से भी लगता है, उसके साथ साथ मलेशिया से भी लगता है। मलेशिया की बॉर्डर दो देशों से लगती है, थाईलैंड से और सिंगापुर से। सिंगापुर की बॉर्डर देखोगे तो मलेशिया से लगती है, समुद्री सीमाएं आपका इंडोनेशिया से लग जाती हैं, ठीक है। और इंडियन इंडोनेशिया के देखोगे तो इंडोनेशिया की बॉर्डर देखोगे तो इधर मलेशिया का ये पार्ट पूरा, ये पूरा मलेशिया है और यहाँ पे ब्रुनई है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखो तो ब्रुनई यहाँ पे है, ठीक है, तो ब्रुनई का बॉर्डर मलेशिया से भी लगता है, तो ये भी याद रखिएगा, ठीक है। उसके साथ साथ आगे बढ़ेंगे तो इंडोनेशिया देखोगे आप इधर मलेशिया से भी लगता है, ब्रुनई से बॉर्डर नहीं लगता, ये पॉइंट्स याद रखिएगा। समुद्री सीमाएं आपकी इसका सिंगापुर से भी लगता है, तो ये भी याद रखिएगा, ठीक है। इतने पॉइंट्स आपको बेसिकली याद रखना। और फिलीपींस यहाँ पे द्वीप है और ये पूरा साउथ चाइना सी का पार्ट आता है। साउथ चाइना सी से आपका किसका किसका बॉर्डर लगेगा, तो साउथ चाइना सी पे लगभग सबका बॉर्डर लग जाता है। ताइवान का लग जाता है, इधर चाइना को ऊपर से लग जाता है, वियतनाम का लग जाता है। उसके बाद देखोगे तो आप थाईलैंड का लग जाता है, मलेशिया का लगता है, सिंगापुर का लगता है, इंडोनेशिया का लगता है, ब्रुनई का लगता है, फिलीपींस का लगता है। तो ये सारे देश हैं जो साउथ चाइना सी से अपना बॉर्डर शेयर करते हैं। तो ये वाला पूरा इलाका साउथ चाइना सी कहलाता है, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा, इसको नाइन डैश लाइन के नाम से भी जानते हैं। तो कई बार हमसे डायरेक्टली एग्जाम में पूछ लिया जाता है। देखिए ये रहा साउथ चाइना सी, राइट। तो यहाँ पे हमने देखा इंडोनेशिया, ये पूरा मलेशिया वाला पार्ट हो गया, यहाँ पे ब्रुनई है, ठीक है, यहाँ फिलीपींस है, ठीक है, सुलू सी यहाँ पे है, जस्ट हमने कुछ देर पहले देखा। गल्फ ऑफ थाईलैंड है, तो ये भी याद रखिएगा। तो ये लगभग सारे ये जितने भी देश हैं यहाँ पे इनके बॉर्डर लग जाते हैं, वियतनाम, कंबोडिया, थाईलैंड, मल, आपका मलेशिया, मलेशिया कैपिटल कुआलालंपुर है, सिंगापुर, सिंगापुर की कैपिटल सिंगापुर ही है, ब्रुनेई यहाँ पे आता है, ठीक है। तो ये लगभग सारी चीज़ें आप याद रखिएगा जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा सा इंपॉर्टेंट भी हो जाता है। तो ये अगर फिजिकल map की बात करें तो देखो ये थोड़ा ग्रीन ग्रीन दिख रहा है, इसका मतलब है कि ऊंचाई इसकी कम है। तो याद रखिए साउथ चाइना सी से ये देश कौन कौन से बॉर्डर लगते हैं, जैसे मैंने बता दिया, चाइना, वियतनाम, फिलीपींस, ठीक है, मलेशिया, ब्रुनेई, इंडोनेशिया, ठीक है, सिंगापुर, थाईलैंड, कंबोडिया, वियतनाम, ये सारी चीज़ें हमने देख ली। अंडमान सी याद रखिएगा, अंडमान सी है आपका ये वाला इलाके से और आपका अंडमान के बीच में आ जाता है। तो कई बार आपसे डायरेक्टली एग्जाम पूछ लिया जाता है अंडमान किन के दो किन के बीच में है, तो याद रखिएगा। अगर ऑप्शन में आपको सुमात्रा मिलता है तो आप सुमात्रा भी लिख सकते हो, सुमात्रा नहीं मिलता थाईलैंड मिलता है तो थाईलैंड भी लिख सकते हो, मलेशिया मिलता है तो मलेशिया रहेगा तो मलेशिया भी टिक कर सकते हो, ठीक है। तो बेसिक से फंडामेंटल याद रखिए। गल्फ ऑफ थाईलैंड याद रखिए, कंबोडिया, वियतनाम और थाईलैंड, और इसके साथ साथ मलेशिया से बॉर्डर शेयर करता है। सेलेबस सी मैंने जस्ट बताया था, इंडोनेशिया आपका फिलीपींस के बीच में आता है, यहाँ पे सुलू सी आता है, सुलू सी आपका मलेशिया और फिलीपींस के बीच में आता है, ठीक है। या इधर फिलीपींस सी आ जाता है और पूरा पैसिफिक ओशन का पार्ट ही है पूरा, ये अगर मिला दे तो हम तो इतनी चीज़ें हमने जस्ट पढ़ा था, पढ़ा था हमने, ठीक है। इरानियन जा, जाया यहाँ पे है जो आपका इंडोनेशिया का पार्ट है, तो ये भी हमने पढ़ा था। ये सुमात्रा द्वीप है, ये जावा द्वीप है, ये बोर्नियो द्वीप है। अच्छा एक चीज़ और याद रखिए, जकार्ता इसकी कैपिटल है, ठीक है। इंडोनेशिया की कैपिटल जकार्ता, जो कि अभी कहाँ पे चेंज कहाँ किया जा रहा है, ये बोर्नियो जो द्वीप है ना, यहाँ पे किया जा रहा है दोस्तों, कलिमंतान, कलिमंतान पे। तो याद रखिएगा यहाँ पे बोर्नियो जो द्वीप है यहाँ इनका, इस पे अब इनकी राजधानी शिफ्ट कर दी जा रही है, क्योंकि जकार्ता जो है डूब रहा है, पानी के अंदर धीरे धीरे धंस रहा है। डूब कैसे रहा है, देखो जकार्ता की ज़मीन ऐसी है, इसके नीचे समझ लो ये पूरा खाली ये गुफा टाइप में है, ऐसा समझ लो। अब धीरे धीरे क्या हो गया, यहाँ पे पानी धीरे धीरे भर रहा है और धीरे धीरे ये बैठ रहा है यहाँ पे, क्योंकि हमने ऊपर से इतना लोड बढ़ा दिया कि धीरे धीरे ये नीचे दबने लगा, या तो ऐसा कह लो कि इसके नीचे पानी था, पानी के ऊपर हमने बना दिया था, फिर ज़मीन था। तो अब धीरे धीरे इतना यहाँ पे क्या है, पॉपुलेशन बढ़ रही है, बिल्डिंग डेवलपमेंट हो रही है, धीरे धीरे ये नीचे बैठता जा रहा है। जिसकी वजह से क्या है, आप देखोगे सुमात्रा जकार्ता का बहुत सारा एरिया इसका मतलब पानी में डूबता जा रहा है, ठीक है। तो लगभग लगभग देखो सारी चीज़ें हमने डिस्कस कर ली दोस्तों। जब साउथ चाइना से बॉर्डर कौन सा लगता है, गल्फ आप इस मलक्का स्टेट यहाँ पे है, सुंडा स्टेट जावा और सुमात्रा के बीच में है, ठीक है। जावा सी यहाँ पे है, बोर्नियो आपका जावा के बीच में है, फ्लोरेस सी आप देखेंगे तो आपको तैमूर और तैमूर और आपका सेलेबस इनका आइलैंड है उसके बीच में है, ठीक है। तो ये हमने जैसे ईरानियन जावा, ईरानियन जाया, ये भी आपका इंडोनेशिया का पार्ट हमने देख लिया, सेलेबस सी देख लिया, सुलू सी देख लिया, फिलीपींस देख लिया, जिसकी कैपिटल मनीला है, ठीक है। और जैसे लगभग हमने याद याद देख लिया। और देखो एक चीज़ और देखिए, मलेशिया का जो फेमस फेमस प्लेस है, जैसे कुआलालंपुर इसकी कैपिटल है, उसके बाद देखोगे तो सारावाक और आपका सबाह, ये भी एक इंपॉर्टेंट इनके प्लेसेज हैं। तो ये भी जस्ट पॉइंट याद रखिएगा, कई बार एग्जाम में डायरेक्टली हमसे ऐसे पूछ लिया जाता है, ठीक है ना। तो इतने बेसिक बेसिक से दोस्तों हमने पॉइंट्स देख लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं अब।
तब सऊदी अरब में लगभग लगभग देखो सारी चीज़ें हमने देख ली थी। अगर हम बात करें पर्शियन गल्फ से कौन कौन सी कंट्री लगती है तो याद रखिए ईरान, इराक, कुवैत, कतर, ठीक है। कतर के बाद यहाँ बहरीन है, बहरीन भी बॉर्डर शेयर करता है, यूएई भी करता है और ओमान भी करता है और सऊदी अरब करता है, तो ये भी याद रखिएगा। सऊदी अरब ज़्यादा चर्चा में रहता है तो याद रखिएगा, ठीक है। तो इसकी कैपिटल रियाद है और मेडीना और मक्का, मक्का और जद्दा, मक्का मदीना तो आपने पढ़ा ही होगा, मक्का मदीना, तो मक्का मदीना, जद्दा और रियाद ये फेमस प्लेसेस हैं, याद रखिएगा। आपके एग्जाम पॉइंट से थोड़े से इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है ना, तो कई बार एग्जाम में आपसे पूछे जा सकते हैं। यमन के कैपिटल की बात करें तो साना है, तो ये भी याद रखिएगा। यूएई की कैपिटल अबू धाबी है, कतर की दोहा है, बहरीन की मनामा है, कुवैत की कुवैत सिटी है, ठीक है। तो ये बेसिक से पॉइंट भी याद रखिए, कई बार डायरेक्टली हमसे पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो लगभग लगभग इसमें सारी चीज़ें हमने पढ़ ली है दोस्तों। तो अगर आप थोड़ा दूर से देखोगे तो आपको ऐसे दिखेगा, Iran, Turkey, Syria, Iraq, Kuwait, Bahrain, Qatar, UAE, Oman, Yemen, Saudi Arab, Jordan, Syria, Israel, Lebanon और यहाँ पे फ़िलिस्तीन, ठीक है। इतनी चीज़ें होगी हमने लगभग देख लिया। अब ऊपर की अगर देखो तो ऊपर में देखो यहाँ पे रसिया इतना बड़ा सा सबसे बड़ा देश में रसिया है, ये भी याद रखिए। इसकी कैपिटल मॉस्को है। इसके पड़ोसी देशों की सारी चीज़ें सारे पड़ोसी देश लिखे गए हैं, उत्तरी Korea, China, Mongolia, Kazakhstan, Georgia, Azerbaijan, Ukraine, Poland, ठीक है। उसके साथ देखोगे Norway, Finland, Estonia, Latvia, Lithuania, Belarus, ये इसके क्या है, पड़ोसी देश हैं। तो याद रखिएगा रसिया के सारे पड़ोसी देश हैं, कई बार एग्जाम में डायरेक्टली पूछ लिया था। आप सोचोगे पोलैंड कैसे है, पोलैंड पोलैंड के पास में यहाँ कालिनिनग्राद एक प्लेस है जो रसिया का कब्जा है, जिस पर रसिया का पार्ट है वो, तो इस वजह से पोलैंड भी इसका पड़ोसी देश हो जाता है। तो इतने बेसिक से पॉइंट याद रखिएगा। और अगर रसिया की बात करोगे तो रसिया के दोस्तों बॉर्डर इधर देखोगे तो आपका अटलांटिक ओशन से लगता है, इधर पैसिफिक ओशन से लगता है, ठीक है। तो याद रखिएगा, बहुत चर्चा में भी रहता है, तो ये चीज़ आपके एग्जाम पॉइंट से इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब बात करते हैं ब्लैक सी के, देखो ब्लैक सी के छः घंटे लगती है, कौन कौन सी, इधर देखो रोमानिया, बुल्गारिया, टर्की, ठीक है, जॉर्जिया, रसिया और यूक्रेन, ठीक है। बहुत सारे बच्चे अलग अलग ट्रिक बनाते हैं, तो जिस जिस ट्रिक से आपको जस्ट याद रहे, तो आप यहाँ पे सी ऑफ एजोब भी है तो ये भी याद रखेंगे। तो कई बार डायरेक्टली बच्चे डायरेक्टली कुछ कुछ ना कुछ ट्रिक बना लेते हैं, तो आपको दोस्तों जैसे भी तारीख करके बहुत सारे बच्चे बना देते हैं, तो जैसे राइट टीके को, राइट टीके को जैसे हमने बताया था ना कैस्पियन सागर को, तो राइट टीके को तारीख भी करके बना देते हैं, तो इसमें भी आपको जैसे भी याद हो जाए, मतलब याद करने का तरीका आप खुद से बनाइए, मैं ट्रिक नहीं बताता और ट्रिक में मुझे विश्वास भी नहीं होता है। तो जैसे मैं आपको कंट्री बता रहा हूँ, Romania, Bulgaria, Turkey, Istanbul capital है, जॉर्जिया, ठीक है, उसके बाद रसिया, उसके बाद बढ़ गए यूक्रेन। तो ये आपको जस्ट ये छः देश याद रखना है जिसका ब्लैक सी से बॉर्डर लगता है। मैंने पढ़ाया भी था 2019 में एग्जाम में पूछा भी गया था, ठीक है। तो ये आपको जस्ट याद रखना है, ठीक है। और यहाँ पे सी ऑफ एजोब है, तो ये भी याद रखिएगा, कई बार एग्जाम में डायरेक्टली पूछ जाता है, यूक्रेन और रशिया के बॉर्डर शेयर करते हैं इससे, तो ये भी याद रखिएगा, ठीक है ना। तो यूक्रेन यहाँ पे हमने जस्ट देख लिया, क्यू इसकी कैपिटल है आपका, टर्की अंकारा इसकी कैपिटल है, इस्तांबुल इसकी फेमस प्लेसेस है, तो ये भी याद रखिए, बुल्गारिया सोफिया, ठीक है। और उसके बाद रोमानिया की बात करें तो आपका बुखारेस्ट, तो याद रखिएगा। उसके बाद जॉर्जिया की बात करें तो आपका टिबलिस तिबलिसी बोलते हैं वैसे तो, बिलिसी बोलते हैं, टी साइलेंट ही होता है, बट तिबलिसी कुछ लोग बोलते हैं, कुछ बिलिसी बोलते हैं, तो आप प्रोनाउंसिएशन याद रखिएगा, ठीक है, अपने हिसाब से जो भी आपको सही लगे आप बोल सकते हैं। तो बेसिक से पॉइंट याद रखिए, कैस्पियन सागर हमने देख लिया, सी ऑफ अजोव हमने देख लिया दोस्तों, ठीक है। तो लगभग एशिया के हमने लगभग सारे सारे पार्ट्स देखते चले गए आगे। कतर की आप बात करोगे, देखो कतर पे कतर थोड़ा सा चर्चा में रहा क्योंकि वहाँ पे वर्ल्ड कप भी होने वाला फुटबॉल का, तो इसलिए थोड़ा सा चर्चा में रहता है, याद रखिएगा। इसकी कैपिटल तो दोहा है। इसके अलावा इसके आसपास के पड़ोसी देशों की याद रखिएगा, बहरीन की कैपिटल है मराना, ठीक है, मनामा। उसके अलावा गल्फ ऑफ बहरीन कहाँ पे, तो याद रखिए गल्फ ऑफ बहरीन आप आप बहरीन और सऊदी अरब के बीच में है, तो याद रखिएगा। और डुवर्ट डुवर्ट सालवा बे कहाँ पे है, तो याद रखिएगा कतर और आपका सऊदी अरब के बीच में है। ये सारे पर्शियन गल्फ की कंट्री हैं, तो ये आप याद रखिएगा पर्शियन गल्फ यहाँ पे है, जैसे मैंने बताया आपको कुछ देर पहले ही, ठीक है। तो इतने बेसिक से पॉइंट याद रखिएगा। तो लगभग लगभग देखो सारी चीज़ें हम देखते चले गए हैं दोस्तों। मालदीव का मैंने जस्ट बता दिया था इसकी कैपिटल माहे है, तो ये भी याद रखिएगा, कई बार एग्जाम में हमसे डायरेक्टली पूछा जा सकता है, ठीक है। उसके बाद कुछ पोर्ट याद रखिएगा, बंदर अब्बास, चाबहार ये ईरान में है, ग्वादर आपका पाकिस्तान में है, कांडला जिसको दीनदयाल पोर्ट के नाम से भी जानते हैं, और जेएनपीटी आपका मुंबई में है। तो ये पोर्ट्स याद रखिए दोनों इंडिया में है, ठीक है। तो कैस्पियन सागर के नाम तो हमने जस्ट याद रख लिए दोस्तों, रूस, अजरबैजान, ईरान, तुर्कमेनिस्तान, ठीक, कजाकिस्तान, तो ये याद रखेंगे आप, ठीक है। तो Russia, Azerbaijan, Iran, Turkmenistan, Uzbekistan, ठीक, सॉरी कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान का बॉर्डर नहीं लगता, तो ये भी याद रखिएगा, कई बार हमसे डायरेक्टली एग्जाम में पूछ लिया जाता है, ठीक है। अफगानिस्तान के कुछ सिटीज़ याद रखिएगा क्योंकि अफगानिस्तान बहुत चर्चा में रहता है, मज़ार शरीफ, ठीक है, काबुल, हेरात, ठीक है, ये एटलीस्ट बेसिक तो आपको याद रखना। कंधार, कंधार तो आपने सुना ही होगा हिस्ट्री पढ़ते टाइम, राइट। तो ये बेसिक से पॉइंट याद रखिएगा। और पाकिस्तान तो बहुत चर्चा में है, तो पाकिस्तान की कुछ लोकेशन आप याद रखिएगा दोस्तों, मुल्तान, लाहौर, इस्लामाबाद, पेशावर, ठीक है। ये तो वैसे तो हमें याद ही रहते हैं, बट ठीक है आप याद रखिएगा क्योंकि आपसे मैच ऑफ द फॉलोइंग में पूछे जाने के चांसेस थोड़े से ज़्यादा हो जाते हैं। और आपका कराची, हैदराबाद देखो अपने यहाँ भी है, इनके यहाँ भी है, तो ये भी बेसिक से पॉइंट जस्ट आपको पता होना चाहिए, ठीक है ना। तो इतने बेसिक फंडामेंटल्स आप याद रखिएगा। और अफगानिस्तान से पड़ोसी देश तो इधर देखो ईरान आ जाता है, इधर पाकिस्तान, इधर इंडिया, तजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान, तो ये भी याद रखिएगा। तापी परियोजना भी है जो आपका कहाँ जाता है, तुर्कमेनिस्तान से, अफगानिस्तान से, पाकिस्तान से, इंडिया से होते हुए। गैस पाइपलाइन की परियोजना है, तो याद रखिए किन दो देशों के बीच में है, तुर्कमेनिस्तान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और इंडिया। तो कई बार हमसे डायरेक्टली एग्जाम में पूछ लिया जाता है। देखो सी ऑफ जापान से कौन कौन से देश लगते हैं मैं बता चुका हूँ, Russia, North Korea, South Korea, ठीक है। प्योंगयांग इसकी कैपिटल है। टोक्यो की बात, जापान की बात करें तो इसकी कैपिटल टोक्यो है, तो ये याद रखिएगा। कुरिल आइलैंड बड़ा डिस्प्यूट है इसमें आपका, आ, आ, बात करें तो रसिया और जापान के बीच में, तो कुरिल आइलैंड भी चर्चा में रहता है, तो याद रखिए कहाँ पे है इसकी लोकेशन, तो याद रखिएगा जापान के नॉर्थ में है। जापान कहता है ये हमारा है, रसिया कहता है हमारा है, आधा आधा इनके, आधा इनके पास है, आधा उनके पास है, तो आपस में लड़ते रहते हैं, ठीक है। उसके बाद सी ऑफ एजॉव हमने जैसे देखा था ब्लैक सी के ऊपर है, तो स्ट्रेट ऑफ कर्च है यहाँ पे, तो याद रखिएगा, ठीक है। यूक्रेन का यहाँ पे पार्ट है, तो यूक्रेन और रसिया के बीच में यहाँ पे सी ऑफ क्रच है, तो याद रखिए कई बार डायरेक्टली एग्जाम में आपसे पूछा जाता है सी ऑफ क्रच क्या है और किनको जोड़ता है, सी ऑफ एजॉव और ब्लैक सी को जोड़ता है। तो याद रखिए सागर हमेशा एक दूसरे को जोड़ते हैं, जैसे कोरियन स्टेट है, तो कोरियन स्टेट देखो सी ईस्ट चाइना सी और सी ऑफ जापान को जोड़ेगा, जबकि अलग दो भूभागों को करता है। तो किस भूभाग को अलग करता है, साउथ कोरिया को जापान से अलग करता है कोरियन स्टेट। तो ऐसे आपसे कई बार डायरेक्टली दोस्तों क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, कई बार आपसे डायरेक्टली एग्जाम में पूछ लिया जाता है। और जापान कुछ प्लेसेस भी याद रखिएगा, कई बार डायरेक्टली इसमें से एग्जाम में पूछ लिया जाता है दोस्तों, ठीक है। तो ये इसमें इंपॉर्टेंट है, बाकी ये सारे अगर आप पढ़ना चाहो तो एक बार पढ़ सकते हो, ठीक है ना।
लगभग लगभग इसमें हमने सारी चीज़ें वैसे तो देख ली है, ठीक है। येलो सी भी हमने देख लिया था। अब आगे बढ़ते हैं, कैस्पियन सागर हमने देख लिया दोस्तों, रसिया, अजरबैजान, ईरान, तुर्कमेनिस्तान, ठीक है, कजाकिस्तान, ये सारी चीज़ें हमने अब देख ली है, ठीक है। ईरान, इराक, सऊदी अरब, सारी चीज़ें हमने देख ली है। यूएई के बारे में अगर थोड़ा सा देख ले, क्योंकि यूएई भी चर्चा में थोड़ा सा रहा है इस बार, तो आपको ये भी थोड़ी चीज़ें देखनी है। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यहाँ से पार होता है, ये भी जस्ट पॉइंट याद रखना है। बानियास, दुबई, शारजाह, अबू धाबी, ये सारे यूएई के पार्ट हैं। तो याद रखिए अबू धाबी हमें कभी कभी लगता है कि सऊदी अरब का पार्ट है, नहीं, सऊदी अरब का पार्ट नहीं है दोस्तों, याद रखिएगा, ठीक है। अरब अल खाली डिजर्ट आपका सऊदी अरब में है, लेकिन ये आपका अबू धाबी और दुबई, ये दोनों चीज़ें हमें सऊदी अरब लगता है, लेकिन यूएई का पार्ट है, तो याद रखिएगा। और शाहजहाँ भी, शाहजहाँ में पहले कभी क्रिकेट मैच होता हुआ करता था बहुत ज़्यादा, अबू धाबी में होता था, तो ये बेसिक पॉइंट आप जस्ट याद रखिएगा। पर्शियन गल्फ से इसका बॉर्डर भी लगता है। स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज कहाँ पे, ये भी याद रखिएगा, यहाँ पे आपका ओमान का पार्ट है, ठीक है। तो ये भी याद रखिए, कई बार देखो ये बहुत चर्चा में रहा है स्टेट ऑफ हॉर्मुज, तो यहाँ पे स्टेट ऑफ हॉर्मुज है, तो ये भी याद रखिएगा, अरबियन अरब सागर को आपका पर्शियन गल्फ से जोड़ता है, तो ये भी बेसिक से पॉइंट याद रखिएगा। और ईरान को ओमान से अलग करता है, यूएई से नहीं ओमान से, क्योंकि ये वाला छोटा सा पार्ट ना ओमान का है, देखो यहाँ पे ये ओमान का पार्ट है, ठीक है। तो ये बेसिक से पॉइंट भी याद रखिएगा। पैलेस्टाइन की बात करें, फिलीपींस की बात करें देखो, तो इसको देखोगे तो अब इजराइल है, ठीक है। तेल तेल अवीव यहाँ पे स्टार्टअप का हब माना जाता है दोस्तों, इनके कैपिटल जेरूसलम है। वेस्ट बैंक जिसको हम फिलिस्तीन के नाम से जानते हैं या पैलेस्टाइन के नाम से जानते हैं, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। इनकी बॉर्डर जो देखोगे तो मेडिटेरेनियन सी से इसकी लगती है, लेबनान की लगती है, इजिप्ट इधर है, ठीक है। तो गाजा स्ट्रिप यहाँ पे है, तो गाजा स्ट्रिप भी कई बार चर्चा में रहता है। यहाँ पे डेड सी है जिसको मृत सागर बोलते हैं, दो देश तीन देशों की बॉर्डर लगती है डेड सी से, जॉर्डन की, वेस्ट बैंक की और इजराइल की, तो ये भी याद रखिए, जॉर्डन, वेस्ट बैंक, इजराइल, ठीक है। तो ये भी कई बार एग्जाम में डायरेक्टली हमसे पूछ लिया जाता है, तो ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। तो आगे हम देखेंगे अभी मेडिटेरेनियन सी। अगर इजराइल को पैलेस्टीन देखो सबसे पहले इतना हुआ करता था, इजराइल बहुत ही छोटा सा था उस टाइम पे, फिर धीरे धीरे इजराइल ने अपने आप को बढ़ाते बढ़ाते आज के टाइम पे ये देखोगे तो ये सारी इतनी बस फिलिस्तीन इतनी छोटी सी रह गई है, और गाजा स्ट्रिप यहाँ पे, बाकी कब्जा किसका है, इजराइल का है, ठीक है। तो ये जस्ट बेसिक है, बेसिक फंडामेंटल याद रखिए, जिसमें मैंने इसको ऐड कर दिया आपको पता चले कि कैसे कैसे इजराइल ने बहुत युद्ध लड़े हैं दोस्तों, ठीक है। नाइनटीन सिक्सटीज़ के आसपास इन्होंने लड़े थे दोस्तों, एक साथ तीनों देश मिल के लड़े थे, इसमें चार देश एक्चुअली मिल के लड़े थे। आपका इराक था इसमें साथ में इनके, ठीक है, जॉर्डन इधर से था, सीरिया इधर से लगा हुआ था, और इधर आपका आ, मिस्र लगा था, ठीक है, इजिप्ट लगा हुआ था, लेकिन तब भी इसको हरा नहीं पाए। उन्होंने बड़ा टेक्निकली खेला था वो, कभी इस पर चर्चा करेंगे कि ऐसे उन्होंने युद्ध लड़े थे, बट वो हमारा map का पार्ट नहीं है, तो उसको हम कभी बाद में देखेंगे। सीरिया की बात करें अगर तो देखो इसके पड़ोसी देश बहुत चर्चा में सीरिया रहता भी है, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा मतलब युद्ध चलते रहते हैं, घरेलू युद्ध, हिंसा होती रहती है। तो लेबनान, इजराइल, जॉर्डन, ईरान, तुर्की, ठीक है, इराक और तुर्की, इनसे बॉर्डर लगता है, तो याद रखिएगा। अलेपो इसका एक प्लेस है, ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू थोड़ा सा इंपॉर्टेंट, तो याद रखिएगा। और आपका यहाँ पे डारा, यहाँ पे देखो ये और ये ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो ये प्लेस याद रखिए, कई बार एग्जाम में हमसे डायरेक्टली पूछ लिया जाता है। और आपका एक है आपका यहाँ पे, ठीक है, रसल रस अल इन, तो ये आपसे तीन प्लेसेस आपको जस्ट याद रखना है दोस्तों, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैच ऑफ द फॉलोइंग में आपसे क्वेश्चन पूछे जाने के चांसेस थोड़े से ज़्यादा हो जाते हैं, ठीक है। तो इतने बेसिक पॉइंट्स जस्ट आप याद रखेंगे।
जापान के बारे में कुछ इसके फेमस सिटीज़ याद रखिएगा। देखो होरिस्मा हो, हो, आपका हिरोशिमा और नागासाकी तो आपको जस्ट पता होगा, ठीक है। ओसाका याद रखिएगा, ठीक है। ओसाका के साथ साथ होके होकाइडो याद रखिएगा, होन्सू याद रखिएगा। ये थोड़े से प्लेसेस जस्ट आपको याद रखना है दोस्तों, और क्यूशू याद रखिएगा। ये सारे प्लेसेस कहाँ पे है, जापान के हैं। नाम में भी पता चल जाता है। कोरियन स्टेट है जो आपको साउथ कोरिया को जापान से अलग करता है। सी ऑफ जापान से कौन कौन से देश के बॉर्डर लगते हैं, ये सारी चीज़ें हमने जस्ट देख लिया है, ठीक है ना। साउथ कोरिया की बात करें तो इसकी कैपिटल सियोल है, तो इधर आपका कोरियन स्टेट आ जाता है, ठीक है। और इधर साउथ चाइना सी से बॉर्डर लगता है, इसका येलो सी से बॉर्डर लगता है, और इस इधर सी ऑफ जापान जिसको ईस्ट सी कहते हैं उससे भी बॉर्डर लगता है, और इधर आपका नॉर्थ कोरिया से बॉर्डर लगता है। तो क्योंकि ये चर्चा में भी रहा है तो इसलिए आपको जस्ट याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये ये वाला map तो देखो हमने लगभग लगभग सारा देख ही लिया है, तो इसको हम अभी छोड़ते हैं। जो जो चीज़ें आपने नहीं देखी होगी हम देखेंगे। तो सुंडा स्टेट मैंने बताया था आपको सुमात्रा और जावा के बीच में है। स्टेट ऑफ मलक्का मैंने बताया था मलेशिया और आपका सुमात्रा द्वीप के बीच में है। तो ये लगभग चीज़ें हमने पढ़ ली हैं, ठीक है। तो ये map map देखो ये कुछ ज़्यादा क्लियर है। तो यहाँ टाइमोर सी याद रखिएगा, ऑस्ट्रेलिया और आपका इंडोनेशिया इंडोनेशिया के बीच में है। सुमात्रा यहाँ पर सुंडा स्टेट और जावा जावा के बीच में है, ठीक है। यहाँ पे स्टेट ऑफ मलक्का मलेशिया और सुमात्रा के बीच में है। जावा सी बोर्नियो और जावा के बीच में है। सेलेबस सी इंडोनेशिया और आपका फिलीपींस के बीच में है। सुलू सी आपका मलेशिया और आपका फिलीपींस के बीच में है, ठीक है। तो ऐसे ऐसे आपको चीज़ें जस्ट याद रखना है, ठीक है। अफरून सी की अगर बात करें तो ये आपका आ जाता है इंडोनेशिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में। तो ये जस्ट बेसिक से फंडामेंटल दोस्तों याद रखना आपको, कई बार डायरेक्टली एग्जाम में हमसे पूछ लिया जाता है, ठीक है। अब ये देखो वन बेल्ट वन इनिशिएटिव है चाइना का, जिसका भारत पार्ट नहीं है, तो ये भी याद रखिएगा। यहाँ पे देखो सीपेक जिसको बोलते हैं काशगर, ग्वादर से काशगर तक जाता है, जिसका भारत ने बहुत विरोध किया था क्योंकि पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर से होकर जाता है, जबकि हम कहते हैं कि पाकिस्तान ऑक्यूपाइड जो कश्मीर है वो इंडिया का पार्ट है, हमारी सोवरेंटी का हिस्सा है। तो ये कई बार चर्चा में रहता है, तो ये भी याद रखिएगा। और ये है पूरा one belt one road initiative, जिसे यूरोप तक इन्होंने रास्ता बनाया, मॉस्को से होते हुए ऐसे जाएंगे ये, ठीक है। तो ये चाइना का जस्ट एक one belt one road initiative, पहले सिल्क रूट के नाम से इसी को जानते थे हम, ठीक है। तो ये बेसिक से पॉइंट्स भी याद रखिएगा। अब मेडिटेरेनियन सी की बात कर लेते हैं, भूमध्य सागर की बात करते हैं। तो याद रखिएगा मोरक्को, अल्जीरी अल्जीरिया, टूनिसिया, लीबिया और इजिप्ट। इसको मेटल के नाम से हम जानते हैं दोस्तों। एम से मोरक्को, ए से अल्जीरिया, टी से टूनिसिया, ठीक है, आपका एल से लीबिया और ई से इजिप्ट। तो मेटल के नाम से आपसे मैंने बताया था ट्रिक कि आप जो अफ्रीका कंट्री है वो मेटल के नाम से याद रखेंगे। लिस्ट के नाम से मैंने बताया था कि आप एशिया कंट्री याद रखेंगे कैसे, लेबनान, इजराइल, सीरिया और टर्की, इनकी बॉर्डर लगती है किससे, तो याद रखिएगा आपका मेडिटेरेनियन सी से, ठीक है। और इसके बाद इधर कंट्री मैंने बताया था स्पेन आ जाता है, देन फ्रांस आता है, इटली आता है, स्लोवेनिया आता है, क्रोएशिया आता है, बोस्निया आता है, मोंटेनिग्रो आ जाता है, मोंटेनिग्रो के आगे बढ़ेंगे अल्बनिया आ जाता है, अल्बनिया के बाद ग्रीस आ जाता है। तो ये सारी कंट्री मैंने आपको एक एक करके बताई थी कि ये सारे बॉर्डर शेयर करते हैं किसके साथ, मेडिटेरेनियन सी भूमध्य सागर के साथ, ठीक है। तो इतने बेसिक पॉइंट दोस्तों याद रखिएगा, ठीक है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही रखते हैं। देखो हमेशा नंबर वन बनने के लिए दोस्तों पढ़िए, ठीक है। अगर नंबर वन पढ़ने के लिए पढ़ेंगे तो आपका टॉप हंड्रेड में नाम हमेशा आएगा, ठीक है। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना रखते हैं। आशा करते हैं वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो अपने दोस्तों के साथ लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। Thank you so much.